Hello everyone, this is sakshi Rajput and welcome to BSP Pharmacy। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, आपकी फैमिली में भी सब लोग अच्छे होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट आज का वीडियो होने वाला है because आपके एग्जाम फॉर्म फिल करने स्टार्ट हो गए हैं, एग्जाम फॉर्म फिल करने की डेट आ गई है और लगभग मुझे ऐसा लगता है फर्स्ट ईयर के लिए भी जल्द ही डेट आ जाएगी। अब देख लेते हैं कि क्या है कंप्लीट नोटिफिकेशन। फर्स्ट ईयर के लिए कब से कब तक एग्जाम फॉर्म फिल करना है, कहने का मतलब है सेकंड सेमेस्टर और सेकंड ईयर फोर्थ सेमेस्टर के लिए आपको एग्जाम फॉर्म कब फिल करना है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो पे बने रहिएगा। अब देखिए यहाँ पे ये कुछ नोटिफिकेशन है जिसमें कि यहाँ पे दिया है उपरोक्त विषय के संदर्भ में सूचित करना है कि विश्वविद्यालय के शैक्षिक सत्र 2022-23 के सम सेमेस्टर स्नातक एवं परास्नातक के रेगुलर तथा कैरी ओवर की परीक्षाओं गत वर्ष सेमेस्टर की भांति ऑफलाइन मोड में दो चरणों में आयोजित कराया जाना प्रस्तावित है। उक्त सेमेस्टर परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले छात्र छात्राओं का निम्न तालिका में निर्भरता निर्धारित कार्यक्रम तिथि के अनुसार परीक्षा फॉर्म भरने तथा निर्धारित परीक्षा शुल्क जमा करने हेतु विश्वविद्यालय का ई, ई आर पी पोर्टल खोल दिया गया है, जिसका विवरण निम्नवत है। अब देखिए यहाँ पे B tech, B pharm, six और एट सेम, जैसे कि मैंने बताया था जो टेंटेटिव स्केड्यूल आया है आपका एग्जाम का एट सेम का, मैंने आपको बोला ही था कि सिक्स्थ सेम और एट सेम के एग्जाम एक साथ होंगे, मतलब थर्ड ईयर फोर्थ ईयर के एक साथ होंगे, फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के एक साथ होंगे। थर्ड ईयर फोर्थ ईयर वाले स्टूडेंट्स के पास टाइम नहीं है, आप लोगों के पास एग्जाम आपके मई से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है जी, और आपके जून के फर्स्ट सेकंड वीक तक चल रहे हैं। वैसे ही फर्स्ट ईयर के जो एग्जाम है और सेकंड ईयर के एग्जाम है वो लगभग जून के सेकंड वीक से स्टार्ट हो जाएंगे, जून लास्ट तक या फिर जुलाई फर्स्ट वीक तक खत्म हो जाएंगे आपके एग्जाम सारे, ठीक है। अब एग्जाम फॉर्म जो फिल करना है बीटेक बी फार्म वालों को, देखिए इनके लिए जो डेट दी गई है वो दी गई है भाई तीन मई, तीन मई से लेके पंद्रह मई तक आप एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब सबसे बड़ी दिक्कत स्टूडेंट्स के पास ये आ जा रही है कि हम एग्जाम फॉर्म तो फिल कर लें, लेकिन अगर हमें कैरी ओवर का एग्जाम देना है तो उस केस में हम किस तरीके से फिर देंगे, क्योंकि अभी तक हमारा लास्ट सेमेस्टर का रिजल्ट आया नहीं है, है ना। अगर मैं बात करूं एट सेम वालों की तो उनका सेवन सेम का रिजल्ट रिलीज नहीं किया है, जो सिक्स्थ सेम वाले हैं उनका फिफ्थ सेम का रिजल्ट नहीं आया है। बाय चांस अगर उन सेमेस्टर्स में हमारी बैक आ जाती है तो हम साथ के साथ कैरी ओवर का एग्जाम देंगे, लेकिन बैक अगर आ गई और हमने एग्जाम फॉर्म अभी फिल कर दिया, रिजल्ट बाद में आया, तो इस केस में तो हमारा पूरा एक साल बर्बाद हो जाएगा, हमें नेक्स्ट ईयर दे पाएंगे इसका एग्जाम। तो इस केस में क्या किया जाए, तो ये कंफर्म है कि भाई आपका रिजल्ट जो है वो AKTU पहले ही देगा, एग्जाम फॉर्म फिल करवाने से पहले इसको देना पड़ेगा। मजबूरी है AKTU की कि एग्जाम फॉर्म फिल करने से पहले आपका रिजल्ट ये रिलीज करे, ठीक है। चलिए अब ये तो निश्चिंत नहीं बोल सकते हैं कि किस डेट को रिजल्ट आएगा, लेकिन हाँ दो चार दिन में आपका रिजल्ट आने वाला है। तो आप लोग अपना पोर्टल भी कंटिन्यूअसली चेक करते रहें कि रिजल्ट कब आ रहा है, ठीक है। बहुत सारी चीजें होती हैं, जि, जिन स्टूडेंट ने बैक का एग्जाम दिया था वो भी कंटिन्यू विजिट करते रहे पोर्टल की भाई रिजल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। अगर मुझे कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है मैं भी आपके साथ शेयर करूंगी। बात कर लेते हैं फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर। ये तो हो गई बात किसकी भाई, ये हो गई बी फार्म फर्स्ट, मतलब बी फार्म थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर की बात हो गई, है ना। तो जैसे कि अगर हम बात करें पंद्रह तारीख तक यहाँ पे डेट दी हुई है एग्जाम फॉर्म फिल करने की थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर की, तो आप लोगों का जो एग्जाम फॉर्म है वो लगभग ऐसा माना जा रहा है कि सोलह तारीख से लेके तीस तारीख तक आपका एग्जाम फॉर्म फिल करवाया जाएगा। आपको भी आपका एग्जाम का स्केड्यूल जल्द ही देखने को मिल जाएगा, एक हफ्ते के अंदर कंफर्म है कि आपका स्केड्यूल आपको देखने को मिल जाएगा। अगर सोलह से तीस के बीच में आपका एग्जाम फॉर्म फिल करवाया जा रहा है तो ये भी कंफर्म है कि तीस से पहले आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल, क्योंकि आपका मई में रिजल्ट आ जाएगा, बहुत अच्छी बात है। बहुत तेजी से कॉपी चेक हो रही है, AKTU की जो कॉपी चेकिंग की प्रोसेस है बहुत तेजी से चल रहा है, ठीक है। ये कहीं से पता चला, सूत्रों से पता चला कि हाँ भाई बहुत स्पीड में काम हो रहा है, अब कॉपी फटाफट चेक हो रही है। आपके सीनियर्स के जो रिजल्ट हैं वो तो जल्दी एक दो दिन में ही मुझे लगता है कि रिलीज कर दिए जाएंगे। उसके बाद आप लोग आराम से एग्जाम फॉर्म फिल करना, लेकिन आपके रिजल्ट में भी ज्यादा टाइम नहीं है। अब रिजल्ट तो जैसा आएगा आएगा ही, रिजल्ट को छोड़ो, आप लोग नेक्स्ट सेमेस्टर की प्रिपरेशन करो, एग्जाम में भी टाइम नहीं है आपके पास। लगभग चौदह पंद्रह जून से आपके एग्जाम शुरू हो जाएंगे और लास्ट जून तक या फिर जुलाई फर्स्ट वीक तक आपके एग्जाम चलेंगे। चौदह पंद्रह जून से आपके एग्जाम हंड्रेड एंड टेन परसेंट शुरू होने हैं। सेकंड सेम और फोर्थ सेम वाले कान खोल के सुन लो, आपके पास अब मैक्स टू मैक्स एक महीना बचा है एग्जाम्स में। एक महीना बहुत छोटा टाइम होता है। अब इस एक महीने को आपको किस तरीके से कंज्यूम करना है, किस तरीके से आपने प्रिपरेशन करनी है और इस एक महीने में प्रिपरेशन करके किस तरीके से आपको टॉपर बनना है, ये, ये यहाँ पे टास्क है, ठीक है। क्योंकि एक सेमेस्टर में टॉप करना is not a typical task, लेकिन हर सेमेस्टर में वो पोजीशन मेंटेन करके रखना बहुत टिपिकल टास्क है। तभी आप खुद पे कह पाओगे कि हाँ भाई मैंने चार सालों में कुछ ना कुछ अपना इन्वेस्ट किया है, ठीक है। चलो अब एक्स्ट्रा गाइडेंस के लिए, प्रिपरेशन के लिए हमारी ऐप bsp pharmacy ऑफिशियल पे डेली लाइव क्लासेस चल रही है सेकंड सेम और फोर्थ सेम की। आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ कि इवन सेमेस्टर्स में आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं होता है, इसीलिए संडे में भी क्लास चल रही है। तो आप जाइए, विजिट कीजिए हमारी ऐप पे, लाइव क्लासेस ज्वाइन कीजिए। बहुत जल्द मॉडल पेपर्स भी टीचर्स आपके सोल्व करवाने स्टार्ट कर देंगे। ज़्यादा टाइम एग्जाम में नहीं है, फिर से सुन लो, ज्यादा टाइम एग्जाम में नहीं है। Be prepare for your exams, be prepare for your exams बेटा। Wish you all the very best for your examination. बहुत अच्छे से आपको अपने एग्जाम्स करने हैं, अभी तो आपको प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करनी है, तो प्रिपरेशन करो। जैसे कोई अपडेट या नोटिफिकेशन आता है तो उसके रिगार्डिंग मैं आपको इन्फॉर्म जरूर कर दूंगी। ठीक है बेटा, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।